बहुत शुक्रिया। हमारा शहर है लखनऊ। अपने शहर में दास्तान सुना रहे हैं तो फिर कुछ कहना ही नहीं है। बस बहुत ज़ोर ज़ोर से जब कुछ बातें सुनी जा रही हों तो कुछ बातें, चूँकि ये लखनऊ है, बहुत आहिस्तगी के साथ, बहुत नाजुकी के साथ भी कही जाती हैं और लखनऊ वाले सुन लेते हैं। तो बस ऐसे ही आपको ये दास्तान सुननी है।
और इस कड़ाके की ठंड में आप लोग डटे हुए हैं और आप यहाँ बैठे हैं हमारी दास्तान, हमारी कहानी सुनने के लिए, तो उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो ये गाथा तुलसीदास जी की है कि मौसम दीन न दीन हित तुम समान रघुबीर, अस विचार रघुवंश मनि हरौ विषम भव भीर। कामी ही नारी पियारी जिम लोभी ही प्रिय जिम दाम, तिम रघुनाथ निरंतर प्रिय लागहु मोहि राम, तिमि रघुनाथ निरंतर प्रिय लागहु मोहि राम।
राम ही केवल प्रेम प्यारा, जान ले ही सो जानन हारा। आचार्य विश्वनाथ त्रिपाठी कहते हैं कि लोग इस बात से तो सहमत हैं कि तुलसीदास बहुत लोकप्रिय कवि हैं, मगर उनकी लोकप्रियता का आधार क्या है, उसका कारण क्या है? कई लोग ऐसा मानते हैं कि इस देश की अधिकांश जनता धर्म भीरु है, यानी कि धर्म से डरने वाली है। तुलसी की कविता धर्म का प्रचार करती है, इसीलिए वो इतने लोकप्रिय और प्रचलित हैं। मगर ऐसा होता तो फिर बाकी भक्त कवि नाभादास, अग्रदास, नंददास, ये सब उतने लोकप्रिय क्यों नहीं है? और भक्ति तो केशव की कविता में भी है। फिर तुलसी की लोकप्रियता का कारण ये है कि उन्होंने अपनी कविता में अपने देखे हुए जीवन का गहरा, बहुत गहन चित्रण किया है। उन्होंने राम के परंपरा प्राप्त स्वरूप को अपने युग के अनुरूप बनाया है। उन्होंने भवभूति और वाल्मीकि के राम को पुनः स्थापित नहीं किया, बल्कि अपने युग के नायक को चित्रित किया है। तुलसीदास के चिंतन और दर्शन के राम ब्रह्म हैं, लेकिन उनकी कविता के राम लोकनायक हैं। और इसीलिए तुलसीदास की कविता का लोकप्रिय होना धर्म भीरुता कतई नहीं है। इस देश में कोई मंदिर ना जाए, कोई भजन ना करे, कोई कीर्तन ना करे, मगर तुलसीदास की कविता फिर भी लोकप्रिय रहेगी, क्योंकि वो हमारे जीवन के लिए संदर्भवान है।
आचार्य जी ने बड़े पते की बात की है श्रोताओं, मगर कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिन्हें हिंदुस्तानी विद्वानों पर भरोसा नहीं होता, तो उन लोगों के लिए पेश है तीन जाने माने विदेशी विद्वानों की राय। मशहूर इतिहासकार विंसेंट ए स्मिथ लिख रहे थे अकबर की जीवनी, मगर उसमें उन्होंने तुलसीदास के बारे में क्या लिखा वो सुनिए। तो वो लिखते हैं कि तुलसीदास का नाम तत्कालीन ऐतिहासिक ग्रंथों में नहीं मिलेगा, लेकिन वो अपने वक्त के, अपने जमाने के बहुत अहम व्यक्ति हैं। अकबर ने कितनी ही जंगें क्यों ना जीती हो, मगर तुलसीदास उनसे बड़े विजेता हैं, और वो इसलिए क्योंकि उन्होंने करोड़ों हिंदुस्तानियों का दिलो दिमाग जीत लिया। और जॉर्ज ग्रियर्सन कहते हैं कि मैं तुलसीदास को भारतीय इतिहास का सबसे अहम व्यक्तित्व मानता हूं। और फादर कामिल बुल्के कहते हैं कि तुलसी की कविता से किसी भी कवि को रश्क हो जाना स्वाभाविक है। वो भारतीय रामकथा परंपरा के सर्वोत्तम प्रतिनिधि हैं।
तो किस्सा यूँ है कि बनारस में जब तुलसीदास थे तो एक बार उनके पास एक गरीब आदमी आया जिसे अपनी बेटी का ब्याह करना था, मगर उसके लिए उसके पास पैसे नहीं थे। अब वो आदमी तुलसीदास के पास आया, उसने कुछ मदद मांगी। तुलसीदास तो ठहरे संत, उनके पास पैसा कहाँ? मगर तुलसी की मित्रता उस वक्त के एक और बड़े कवि रहीम से थी। अब्दुल रहीम खान खाना कवि तो थे ही, मुगलिया सूबेदार भी थे। तो तुलसी ने एक दोहे की एक पंक्ति लिखकर उस गरीब आदमी के हाथों रहीम के पास भिजवाई। पंक्ति थी, सुरतीय नरतीय नागतीय अस चाहत सब कोय, यानी सुरों की स्त्रियाँ, नागवंशियों की स्त्रियाँ, मनुष्यों की स्त्रियाँ सब ऐसा चाहती हैं। अब जब ये पंक्ति लेकर वो गरीब आदमी रहीम के पास पहुँचा, उसने सारा माजरा कहा और ये रुक्का दिया, तो रहीम समझ गए कि करना क्या है। तो रहीम ने पहले उस आदमी की जरूरत को पूरा किया, उसे खूब सारा धन धान्य दिया और उसके बाद तुलसी की तारीफ में इस दोहे को भी यूँ मुकम्मल किया कि सुरतीय नरतीय नागतीय अस चाहत सब कोय, गोद लिए हुलसी फिरे तुलसी सो सुत होए। तुलसीदास की पंक्ति में इशारा यह था कि सुरों की स्त्रियाँ, मनुष्यों की स्त्रियाँ और नागवंशियों की स्त्रियाँ ऐसा चाहती हैं, यानी रहीम जैसा एक पुरुष चाहती हैं। रहीम ने जब दोहा मुकम्मल किया तो यूँ किया कि सुरों की स्त्रियाँ, मनुष्यों की स्त्रियाँ और नागवंशियों की स्त्रियाँ सब हुलसी के सुत तुलसी जैसा एक बेटा अपने लिए चाहती हैं, जिसे गोद में उठाए वो सब खुशी से झूमती फिरे। तो तुलसीदास की मित्रता कवि रहीम से थी। जो मुगलिया सूबेदार रहीम थे, उनसे वो अलग थे। अब इसका भी किस्सा सुनिए कि अब्दुल रहीम खान खाना ने एक बार तुलसीदास के पास यह प्रस्ताव भिजवाया कि आप मुगल मनसबदार हो जाएँ। जब यह प्रस्ताव तुलसीदास के पास आया तो उन्होंने एक दोहा कहा और रहीम के पास भिजवाया कि हम चाकर रघुबीर के पटो लिखो दरबार, तुलसी अब का होएँगे नर के मनसबदार। यानी हम तो अपने रघुबीर जी के चाकर हैं, हम भला इंसान के मनसबदार क्या होंगे।
तुलसीदास जब बनारस में थे तो एक बड़ी विचित्र घटना घटी। बनारस उन दिनों धर्म और संस्कृति का गढ़ था, अध्यात्म का केंद्र था। वहाँ जब यह खबर फैली कि तुलसीदास ने अवधी में राम का चरित्र लिखा है तो हंगामा बरपा हो गया। वहाँ के पंडे, पुजारी, धर्मवेत्ता, शुद्धतावादी सब के सब तुलसी के खिलाफ हो गए। अवधी जैसी लोक भाषा में, अवामी भाषा में कहीं राम का चरित्र लिखा जा सकता है? वो तो सिर्फ देववाणी संस्कृत में ही शोभता है। ये तो राम को उनके पद से गिराना है। विरोध करो इस तुलसी का। मगर तुलसीदास डटे रहे, उन्हें इस सबसे कोई फर्क नहीं पड़ा। अवधी जैसी आम भाषा में अगर राम का चरित्र लिखा जाएगा तो वो जन जन तक पहुंचेगा, उन तक भी जिन्हें सदियों से इससे वंचित रखा है। इससे राम कथा का लोकतांत्रिकरण होगा। मगर इन सब दलीलों से पंडे नहीं माने और तुलसीदास का विरोध जारी रहा। फिर एक दिन उन्होंने भी करारा जवाब दिया और कहा,
धूत कहो अवधूत कहो रजपूत कहो जुलाहा कहो को, काहू की बेटी से बेटा न्या बाहब, काहू की जात बिगाड़ब न को। तुलसी सरनाम गुलाम है राम को, जाको जो रुचे सो कहो को ओ। मांग के खैबो मसीत में सोइबो, लेबे को एक ना देबे को दो।
तुलसीदास ये कह रहे हैं कि भाई, मुझे आपसे कोई लेना देना ही नहीं है। मैं मांग के खा लूँगा, मसीत में, मस्जिद में सो जाऊँगा, लेकिन आपके इन छल छदमों से, इन विरोध प्रदर्शनों से दूर रहूँगा।
मुश्किलों में मस्त मलंग रहने की अदा तुलसीदास ने बचपन से ही सीख ली थी। वो जब पैदा हो रहे थे तो उनके गाँव राजापुर में बड़ा खराब समय चल रहा था। उनकी माँ की हालत भी ठीक नहीं थी। उनके पिता आत्माराम दुबे बेचैन होकर इधर उधर घूम रहे थे, किसी ठीक खबर का इंतज़ार कर रहे थे। अचानक बच्चे के रोने की आवाज़ आई। आत्माराम दरवाजे पर पहुँचे, दरवाज़ा खुला, दाई बाहर निकल के आई। उसने बधाई दी, बेटा हुआ है, मगर माँ की हालत ठीक नहीं है। माँ, तुलसी की माँ यानी कि हुलसी, उनकी हालत ठीक नहीं थी, वो बेहोश थी। वैद्य जी आए, कुछ किया, मगर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। आत्माराम के लिए विकट स्थिति थी। थाली बज रही थी, लोग बधाइयाँ देने आ रहे थे। अधेड़ उम्र में मन्नतों मुरादों बाद आत्माराम को ये औलाद मिली थी। मगर आत्माराम खुश कैसे हो? बेटा आया है, उसकी खुशी कैसे मनाए? क्योंकि हुलसी जो मुश्किलों में उनका संबल थी, उनका अवलंब थी, वो जा रही थी। उसकी चेतना का दीप बुझ रहा था। आत्माराम ईश्वर से प्रार्थना करने लगे, हे ईश्वर, ये कैसी मुश्किल की घड़ी आ गई है, मेरी क्यों परीक्षा ले रहा है? बालक आया मगर माँ के लिए संकट लेकर। अगर माँ नहीं बची तो इस बच्चे को कौन बचाएगा, कौन चिल्लाएगा? सब लोग आत्माराम को ढांढस बंधा रहे थे। आत्माराम, हिम्मत रखो, ईश्वर चाहेगा तो दोनों को बचाएगा। जब बच्चा दूध के लिए हुमक उठाएगा ना तो देखना माँ यमद्वार से दौड़ी चली आएगी। मगर आत्माराम को चैन नहीं पड़ रहा था और कुछ ही समय में ये खबर आई कि हुलसी नहीं रही। आत्माराम बिलख बिलख कर रो रहे थे। कुछ ही देर में एक पंडित जी आए, कुछ गुणा किया और बोले, काल है ये बच्चा, काल, अमंगल नक्षत्र में पैदा हुआ है। पैदा होते ही माँ को खा गया, अगर ये ज़िंदा रहा तो कोई नहीं बचेगा। आत्माराम तो जिस आलम में थे उन्हें कुछ सुनाई नहीं दे रहा था, कुछ समझ में नहीं आ रहा था, मगर आसपास के लोग कानाफूसी करने लगे। हाय, कैसी अपशकुनी औलाद है, पैदा होते ही माँ को खा गया, अरे इसे तो मार डालना ही बेहतर है, ईश्वर के आगे किसी की चली है, अरे देखना अगर ये ज़िंदा रहा तो कोई नहीं बचेगा।
कुछ ही देर में एक आदमी आगे बढ़ा, उसने आत्माराम की बांह पकड़ के झंझोड़ा और बोला, मार डालो इस आफत की पुड़िया को, मार डालो आत्माराम। चारों तरफ से सिर्फ यही आवाजें, मार डालो, मार डालो, मार डालो। आत्माराम बेहोश हो गए। दाई इस नवजात बच्चे को लेकर कहीं गायब हो गई। इस नवजात शिशु का जीवन तो बच गया, मगर जीवन का मान नहीं बचा। गरीबी जीवन का सारा सौंदर्य, सारा मान मिटा देती है। बचपन से ही ऐसे मुश्किल हालात इस बच्चे ने देखे कि बड़े बड़ों का हौसला टूट जाए, ये तो सिर्फ बच्चा था। वो दाई जो इस बच्चे को ले गई थी, कुछ दिनों बाद वो भी नहीं रही। उसके बाद एक भिखारन बुढ़िया ने सहारा दिया, वो भी चल बसी। अब ये अबोध बालक पूरी तरह से अनाथ होकर सड़कों पर मारा मारा फिरता। ऐसी विकट गरीबी कि कई दिनों तक फाका करना पड़ता। दीनहीन लुंज पुंज हो गया, शक्ल सूरत बर्बाद, बदन तबाह हो गया था।
तो सात साल का रामबोला एक दिन एक मिठाई की दुकान के बाहर पहुँचा। दुकान के बाहर खड़ा होकर दुकान में सजी मिठाइयों को टुकुर टुकुर देख रहा था कि अचानक दुकान के मालिक की नज़र उस पर पड़ी। अरे कौन है ये? नौकर ने बताया, हुजूर, वही अमंगल है राजापुर का। मालिक ने जो सुना तो फ़ौरन कहा, अरे भगाओ इसको मनहूस को, ये कहाँ से आ गया? एक ग्राहक ने सुना तो कहा, भाई बच्चा है, खड़ा है, खड़ा रहने दो, क्यों गुस्सा करते हो? नौकर ने टोका, बच्चा नहीं है, सनीचर है, सनीचर। पैदा होते ही माँ को खा गया, फिर बाप नहीं रहा, फिर दाई नहीं रही, फिर एक बुढ़िया ने सहारा दिया, वो भी चल बसी। जिस पर इसकी परछाई पड़ी, वो बर्बाद हुआ। अब तो वो ग्राहक जिसने रामबोला से सहानुभूति दिखाई थी, वो भी घबरा गया, डर गया, कहने लगा, अरे बाप रे बाप, मनुष्यत की ऐसी कथा तो पहली बार सुनी। तुझे बचाकर गलत किया, चल भाग, पता नहीं मैं बचूँगा या नहीं। अभी ये बात चल ही रही थी कि दुकान के नौकर ने रामबोला की एक लात मारी तो रामबोला ज़मीन पर गिर गया, कूड़े के ढेर पर। गंदा तो पहले ही था, धूल धूसरित तो पहले ही था, सो मजीद गंदा क्या होता। मगर चोट की पीड़ा से रोने लगा और चोट को सहलाते हुए आगे बढ़ गया। आगे कुछ बच्चे, कुछ लड़के गिल्ली डंडा खेल रहे थे। अच्छे घरों के अच्छे कपड़े पहने हुए, बालों में तेल लगा, अच्छी तरह से बात करते हुए उनकी गिल्ली उछलकर रामबोला के पास आई। इसने बड़े खुलूस से वापस की कि लो भैया अपनी गिल्ली। अरे बस गजब हो गया। लड़के आगे बढ़े और तुलसी को डांटा, तेरी हिम्मत कैसे हुई हमारी गिल्ली उठाने की, भाग यहाँ से। इसके बाद उन लड़कों ने रामबोला को धक्का देकर जमीन पर गिरा दिया और ये सब हंसने लगे।
बचपन में विपन्नता और दरिद्रता का जो भीषण दंश तुलसीदास ने झेला, उसकी पीड़ा वो जिंदगी भर नहीं भुला पाए। आचार्य विश्वनाथ त्रिपाठी कहते हैं कि तुलसी का जीवन सबसे ज्यादा त्रस्त निर्धनता से ही है। उनकी रचनाओं में भूख और दरिद्रता सिर्फ ऊपर ऊपर ही नहीं आते हैं। उन्होंने राम का जो गुणगान किया है, रामकथा का जो बखान किया है, उसमें दरिद्रता और रोग उनकी रचनात्मकता का अभिन्न अंग बनकर नजर आते हैं। तुलसीदास मार्मिक से मार्मिक प्रसंगों में भी अपनी निर्धनता को विस्मृत नहीं होने देते और इसीलिए वो अपने राम को गरीब नवाज और दीन बंधु कहते हैं, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ राम ही है जो गरीबों को उनकी निर्धनता से, उनकी विपन्नता से उबारते हैं। और हाजरीन, तुलसीदास की कविता की एक और छटा देखिए कि वो तुलसीदास जिन्होंने अपने बचपन में कितने ही दुख उठाए, कितनी पीड़ा झेली, कितने कष्ट उठाए, जब वो अपने आराध्य भगवान राम के बचपन का वर्णन करते हैं तो अपने सारे कष्ट भुला देना चाहते हैं। दरिद्रता की चक्की पीसते हुए बचपन में जो स्वप्न, जो ख्वाब तुलसीदास ने देखे होंगे, उसकी असल शिद्दत हमें यहाँ देखने को मिलती है जब वो दशरथ नंदन राज दुलारे भगवान राम के बचपन का वर्णन करते हैं।
ठुमक चलत रामचंद्र बाजत पैजनिया, किलक किलति उठत धाय, गिरत भूमि लट पटाए, धाय मातु गोद लेत दशरथ की रनिया, ठुमक चलत रामचंद्र बाजत पैजनिया।
तुलसीदास का जीवन घोर दारिद्र्य में खप रहा था कि एक दिन अचानक बाबा नरहरिदास की नजर इस बच्चे पर पड़ गई और उन्होंने इस बच्चे को अपने साथ ले लिया, बगैर मंगल अमंगल की परवाह किए बगैर। इसकी शिक्षा दीक्षा की, इसके सारे संस्कार किए, इसे राम बोला से तुलसीदास बनाया और इस सबसे ऊपर उसे राम कथा सुनाई। राम कथा सुनते ही तो यूँ समझिए जैसे तुलसीदास पर कुछ नया लोक ही खुल गया।
उसे आज पहली बार महसूस हुआ कि कोई उस जैसे बेसहारे का भी सहारा हो सकता है, कोई है जो उस पर भी कृपा दृष्टि रख सकता है, और वो हैं भगवान श्री राम, जिनका चरित्र बाबा नरहरिदास ने उसे सुनाया था। और बस राम कथा सुनने के बाद तो यूं समझिए कि तुलसीदास की जिंदगी ने एक नया मोड़ ले लिया और उन्होंने पूरी तरीके से अपने को राम में डुबो दिया।
तुलसीदास कहते हैं, परहित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधमाई। दूसरों के हित के समान, दूसरों के कल्याण करने से बेहतर कोई धर्म नहीं है, और दूसरों को दुख देने से ज्यादा, दूसरों को तकलीफ देने से बड़ा कोई अधर्म नहीं है। विनय पत्रिका के एक पद में उन्होंने राम की विशेषताएं बताई हैं और उन विशेषताओं में तुलसीदास कहते हैं कि राम निसंबल के संबल हैं, असहाय के सखा हैं, गुणहीन के गुण हैं, कुलहीन के कुल हैं, विकलांग के हाथ पांव हैं, अंधे की आंखें हैं, निराधार के आधार हैं, निर्बल के बल हैं। और ये वही राम हैं कि जिनके सुमिरन से तुलसी जो पहले बंजर भूमि के समान था, वो अब उर्वर भूमि में बदल गया है।
बाबा नरहरिदास से रामकथा का प्रसाद मिलना तुलसी के जीवन की बहुत बड़ी घटना थी। बाबा नरहरिदास ने ही उन्हें शुरुआती शिक्षा दी और वही उन्हें आगे की कठिन पढ़ाई के लिए बनारस ले गए, काशी के सबसे बड़े आचार्य गुरु शेष सनातन के पास। बाबा नरहरिदास चाहते थे कि ये बच्चा जिसने अपना बचपन घनघोर दारिद्र्य विपन्नता में गुजारा है, वो अपने बचपन की सारी पीड़ा भूल जाए और एक प्रकांड मर्मज्ञ बने। और हुआ भी ऐसा ही। बारह साल तक तुलसीदास ने गुरु शेष सनातन के आश्रम में कठिन परिश्रम किया। उनकी लगन और उनकी प्रतिभा ऐसी थी कि काशी के विद्यार्थी ही नहीं, वहीं के विद्वान नहीं, बल्कि दूर दराज से जो लोग आते थे, जो विद्वान आते थे, वो भी उनकी प्रतिभा को देखकर, उनकी लगन को देखकर दंग रह जाते थे। बारह साल बहुत लंबा वक्त होता है। बारह साल बाद जब तुलसीदास शेष सनातन के आश्रम से बाहर निकले तो वो पूर्ण वयस्क चेतनाशील विद्वान बन चुके थे।
उन्हें
तो आगे की कहानी में बहुत सारे मोड़ हैं, बहुत सारे प्रसंग हैं, लेकिन चूंकि समय बहुत सीमित है तो मैं आपको एक किस्सा सुनाता हूं जो रामचरितमानस की लोकप्रियता से जुड़ा हुआ है और उसके बाद हिंदी के बहुत बड़े कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का एक कौल है तुलसीदास के बारे में। तो रामचरितमानस से जुड़ा हुआ किस्सा यह है कि आर टी एच ग्रिफिथ जो बनारस संस्कृत कॉलेज के प्राचार्य थे, मानस के बड़े मर्मज्ञ थे और कहा जाता था कि रामचरितमानस पूरा उन्हें कंठस्थ था। अंग्रेज थे मगर उन्होंने वेदों और उपनिषदों का संस्कृत में, संस्कृत से अंग्रेजी में ट्रांसलेशन किया था। तो उनके पास एक लड़का जो बनारस कॉलेज में थोड़ा उधमी किस्म का रहा होगा, उसने कोई शैतानी की। अब पता चला कि ग्रिफिथ साहब उसको सजा देने वाले हैं क्योंकि बहुत अनुशासन प्रिय थे। तो उस लड़के ने यह सोचा कि चूंकि इन्हें मानस पसंद है तो लिहाजा अगर रामचरितमानस से अपने बचने की कोई युक्ति निकाली जाए तो मामला बन सकता है। तो उसने ग्रिफिथ साहब को जब वो सामने पेश हुआ तो मानस की एक अर्धाली सुनाई कि जो लड़का कुछ अनुचित करही, गुरु पितु मातु मोद जिय धरही। यानी अगर लड़के या बच्चे कुछ अनुचित करते हैं तो गुरु और माता और पिता उसको सजा नहीं देते बल्कि उस पर खुश होते हैं। तो उसको लगा कि भाई बात बन जाएगी, मगर ग्रिफिथ साहब भी मानस मर्मज्ञ थे तो उन्होंने भी अर्धाली में ही जवाब दिया कि जो न देऊं सट दंड कठोरा, वृथा होए श्रुति मार्ग मोरा। यानी कि अगर दुष्ट व्यक्ति को सजा न दी जाए तो ये ज्ञान मार्ग जो है ये व्यर्थ हो जाएगा। और बाकी रहा निराला जी का वो कौल, तो निराला जी ने अवधी में कहा कि हमारा सपन हमेशा से यह रहा कि गंगा किनारे मड़ैया बनाए के रही, भिक्षा मांग के जीवन गुजारी और तुलसी बाबा का पढ़ी। इसके बाद निराला हिंदी, बंगला और अवधी के, हिंदी, बंगला और अंग्रेजी के बड़े बड़े कवियों के नाम गिनाते और फिर कहते कि जब इन सब बड़े का पढ़ित है तो जीव खुश हुई जात है, मगर जब तुलसी बाबा का पढ़ित है तो इन सब का उठाए के अलग धर देत है। तो ये हैं तुलसीदास। और बाकी कहानी जब थोड़ा वक्त होगा तो फिर सुनाएंगे। शुक्रिया, thank you.
शुक्रिया जी।